दोस्तों, इस वीडियो में हम कोई भी आर्क का सेंटर कैसे निकाला जाता है इसके बारे में जानकारी लेने वाले हैं। जैसे कि हमारे पास ये सर्कल है, हाफ सर्कल, तो उसका हमें सेंटर फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले कोई भी दो कोर्ड होते हैं उसको इस तरह से जोड़ना चाहिए आपको, इधर और इस साइड भी। ये कोई जगह फिक्स नहीं होती, आप कहीं पे भी कर सकते हो। इसके बाद क्या करना है, इनके सेंटर निकालना है। ये जो कोर्ड है इनका सेंटर निकालना है, तो उसके लिए आपको आधे से ज़्यादा डिस्टेंस कंपास में लेना पड़ेगा इस तरह से, और चाप लगाना पड़ेगा। इस तरह से आपको चाप लगाना है। दूसरे पॉइंट से भी इसी तरह चाप लगाना है और ये लाइन बाद में आपको जोड़ देना है। इस तरह से हमें जोड़ना है। ये एक लाइन हो गई। दूसरे जो कोर्ड की लाइन है उसको भी हमें इसी तरह से करना है, चाप लगाना है ऊपर और नीचे इस तरह से, और इसके बाद इसको जोड़ देना है। ये दोनों पॉइंट बिल्कुल जोड़ देना है। तो इस तरह से हमारा दोस्तों ये सेंटर बन जाएगा। इस तरह से ये आप सेंटर निकाल सकते हो। दोस्तों ये हाफ सर्कल का हो गया, कोई भी रेडियस का हो गया। अब हम सर्कल का भी सेंटर कैसे निकाला जाता है इसके बारे में देखेंगे। दोस्तों अगर आपके पास ऐसा सर्कल है और उसका सेंटर आपको मालूम नहीं है, वो फाइंड आउट करना है, तो सबसे पहले आपको कोई भी दो कोर्ड है इसको इस तरह से जोड़ देना चाहिए। कहीं पे भी जोड़ सकते हैं आप। इस तरह से हमें जोड़ना है। दोस्तों इसकी ज़रूरत जब हम फैब्रिकेशन शॉप में काम करते हैं तब ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि हालो वगैरह अगर पोर्शन है तो उसका सेंटर निकालना है और मार्किंग करना है तो उस वक्त इस मेथड की बहुत ज़रूरत होती है। अब हमें क्या करना है, इसको इस तरह से करना है। इधर ऊपर भी चाप लगाओ आप, नीचे भी इस तरह से, दूसरे पॉइंट से भी इस तरह से हमें लगाना है और इसको बाद में हमें जोड़ देना है। इस तरह से हमें जोड़ना है। वैसे ही दूसरे कोट को भी हमें आधे से ज़्यादा अंतर लेके इस तरह से करना है, चाप लगाना है दोनों तरफ से, और इसके बाद इनको जोड़ देना है।
इस तरह से हमारा ये इसका सेंटर बन जाएगा सर्कल का। आपने देखा कोई भी रेडीअस का सर्कल फाइंड आउट कैसे किया जाता है और सर्कल का भी फाइंड आउट सेंटर कैसे किया जाता है, यह हमने आपको बताया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलेगा। Thank you.